Hello defence lover, welcome to my channel defence arena. Hope कर रहा हूँ आप सभी ठीक होंगे। तो इस वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं Argentina के बारे में। मेनली क्या है कि ये जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है कि Argentina Pakistan से JF17Thunder खरीदेगा या फिर किसी अन्य देश से अपने फाइटर जेट्स की जो कमी है उसे पूरा करेगा। मेनली भारत के जो एक्सपर्ट्स हैं ये बोलते हैं कि Argentina Pakistan से JF17Thunder नहीं खरीदेगा क्योंकि उसकी क्वालिटी काफ़ी वीक है। लेकिन पाकिस्तानी एक्सपर्ट्स ये बोलते हैं कि Argentina के पास और कोई ऑप्शन है ही नहीं JF17Thunder के अलावा। तो इसी चीज़ पे डिस्कस करने वाले हैं कि क्या चीज़ सही है और क्या चीज़ गलत है। सो एंड तक मेरे साथ जुड़े रहना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। दोस्तों यदि आप गूगल करेंगे और विकीपीडिया तलाशेंगे और Argentina की एयरफोर्स को सर्च करेंगे तो आपको पता चलेगा कि Argentina की एयरफोर्स में फाइटर जेट्स की काफ़ी भारी संख्या की कमी है। सो Argentina चाहता है कि इस कमी को पूरा कर ले, लेकिन उसे कोई बेस्ट फाइटर जेट्स नहीं मिल रहे, मिल नहीं रहे या फिर कोई देश उन्हें दे नहीं रहे। क्योंकि अब बात कर लेते हैं कि जो ब्रिटेन है उसका Argentina के साथ काफ़ी झगड़ा चल रहा है, क्योंकि ये झगड़ा कोई नया नहीं है, ये काफ़ी पुराना झगड़ा है। तो सबसे पहले इस चीज़ को समझते हैं कि आखिर Argentina Pakistan का JF17Thunder पर ही क्यों अपना ऑप्शन क्रिएट कर रहा है। मेनली क्या है कि JF17Thunder के अलावा Argentina काफ़ी फाइटर जेट्स को ख़रीदना चाहा है, लेकिन वह चाहकर भी उन फाइटर जेट्स को ख़रीद नहीं पाया। देखो अब आप सोच रहे होंगे कि Argentina यदि फाइटर जेट्स खरीदना चाह रहा है तो वो खरीद क्यों नहीं पा रहा है। इसमें मेनली रोल जो है वो ब्रिटेन का है, क्योंकि क्योंकि देखो ब्रिटेन काफ़ी लंबे समय से Argentina को अपना दुश्मन मानता है और ये दुश्मनी तकरीबन उन्नीस सौ बयासी से ही स्टार्ट है। देखो आपको बता दूं कि इसका जो मेन फोकस था वो था फॉकलैंड वार, क्योंकि पहले जो फॉकलैंड वार था उस पर जो कब्जा था वो इंग्लैंड का था, लेकिन Argentina एयरफोर्स और Argentina नेवी की सहायता से उसने उसे कैप्चर कर लिया। उसके अगेंस्ट में जब ब्रिटेन ने अपनी वहाँ सेना उतारी तो काफ़ी कैजुअलिटी वहाँ पे हुई। उसका थोड़ा सा हम डिस्कस कर लेते हैं। तो आपको बता दूं कि इसके इस फाइट में तकरीबन तकरीबन Argentina के छः सौ उनचास सोल्जर डेथ हुए और जबकि इंग्लैंड के दो सौ पचपन सोल, सोल्जर्स की डेथ हुई। यहाँ पे बाउंडेड की संख्या काफ़ी ज़्यादा थी। यूके के 775 सैनिक बाउंडेड हुए, जबकि Argentina के 1657 सैनिक बाउंडेड हुए। और देखो आपको बता दूं इस वॉर में काफ़ी भारी नुकसान भी हुआ। तकरीबन तकरीबन इंग्लैंड ने अपने दो डेस्ट्रॉयर, दो फ्रिगेट, एक लैंड शिप, एक लैंड शिप क्राफ्ट, एक कंटेनर शिप, चौबीस हेलीकॉप्टर और दस फाइटर जेट्स को गंवा दिया। जबकि यहीं पे Argentina के एक क्रूज़र, एक सबमरीन, चार कार्गो वेसल, दो पेट्रोल बोट्स, एक नेवल ट्रैवलर, पच्चीस हेलीकॉप्टर, पैंतीस फाइटर जेट, दो बॉम्बर, चार कार्गो एयरक्राफ्ट। इसके साथ साथ Argentina के पच्चीस कॉइन एयरक्राफ्ट और नौ आर्म ट्रेनर एयरक्राफ्ट भी डिस्ट्रॉय हो गए।
और ब्रिटेन ने इस क्षेत्र को वापस से अपने कब्जे में ले लिया। इसके बाद Argentina में भारी संख्या में फाइटर जेट्स की कमी हो गई और इस कमी को पूरा करने के लिए Argentina ने कई देशों से फाइटर जेट्स खरीदने की कोशिश करी, लेकिन ब्रिटेन ने कहीं पर अपनी वीटो और कहीं पर अपने फ्रेंडशिप रिलेशंस का हवाला देकर उस देश को मना मजबूर कर दिया कि वो Argentina को अपने फाइटर जेट्स ना बेचे। जिसमें कुछ एग्जांपल की बात करें तो Argentina ने स्पेन से Mirage F one M S variant के फाइटर जेट्स खरीदने की कोशिश करी, लेकिन इसी के दबाव में यानी कि ब्रिटेन के दबाव में उन्होंने ये डील कैंसिल कर दी और ये डील लगभग पूरी हो चुकी थी और ये बात थी 2015 की। इस डील के अलावा अन्य डील जैसे कि एक बार Argentina ने Brazil licence built Swedish Saab Gripen Korean aerospace industry के एफ ए फिफ्टी एयरक्राफ्ट को भी खरीदने की कोशिश करी, लेकिन इसमें भी ब्रिटेन ने अपना वीटो पावर यूज़ किया और इन फाइटर जेट्स को खरीदने ही नहीं दिया। देखो, अब आप सोच रहे होंगे कि ये देश सब दोनों देश ही ज़्यादा पावरफुल देश नहीं है, इसलिए ब्रिटेन ने इन्हें कैंसिल करवा दिया। लेकिन आपको बता दूं कि एक बार Argentina फ्रांस से भी डील कर बैठा था, डिसाल्ट ब्रेजुएट सुपर एंट्रेंडेंट, लेकिन ब्रिटेन ने ये डील भी कैंसिल करवा दी क्योंकि इस फाइटर जेट्स में कुछ कंपोनेंट्स इंग्लैंड के लगे हुए थे और इसी की वजह से इंग्लैंड ने इसे क्लियरेंस दिया ही नहीं कि वो इस फाइटर जेट्स को Argentina को सेल कर सके। देखो, अब यहीं पे बात कर लेते हैं Pakistan के JF17Thunder के बारे में। तो आपको बता दूं कि जो JF17Thunder है उसमें मेनली जो कंपोनेंट है चाइनीज़ कंपोनेंट लगे हुए हैं, सिर्फ यदि इंजन को छोड़ दें क्योंकि उसमें रसिया का इंजन लगा हुआ है, लेकिन यदि Argentina रसिया का इंजन नहीं चाहता है उसमें भी चाइनीज़ इंजन का ऑप्शन आता है। इसलिए Argentina का जो मेनली फोकस्ड है वो JF17Thunder की तरफ जाता है कि यदि सेंसेशन उस पर लगते हैं या फिर ब्रिटेन किसी भी देश पर दबाव बनाता है तो चाइना का JF17Thunder वो उसे ख़रीदने से नहीं रोक पाएगा। इसलिए मेनली जो फोकस्ड है Argentina के जो एक्सपर्ट्स बताते हैं कि वो JF17 की तरफ ही जाएंगे, इसमें यही मेन रीज़न है क्योंकि ब्रिटेन नहीं चाहेगा कि कोई भी सक्षम देश अपना अच्छा फाइटर जेट Argentina को दे और ये फाइटर जेट फिर इंग्लैंड के लिए कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट करे। इसीलिए जो बेस्ट ऑप्शन है Argentina का इस समय JF17Thunder ही दिख रहा है। लेकिन बहुत से एक्सपर्ट्स ये मानते हैं जो कि मेनली इंडियन फेवर करते हैं कि JF17Thunder Argentina के लिए अच्छा ऑप्शन नहीं है। इसके अलावा देखो, अभी बात करें यदि हम इंडिया के तेजस फाइटर जेट के बारे में तो उसके ज़्यादातर कंपोनेंट्स विदेशी हैं, चाहे वो हम इंजन की बात कर लें या फिर मिसाइल्स की बात कर लें या फिर रडार की बात कर लें या फिर उसकी एवोनिक्स की बात कर लें। तो इस समय इंडिया के पास काफ़ी प्रेशर बना सकता है इंग्लैंड की वो अपने तेजस फाइटर जेट्स को उसे ना बेचे। और आपको बता दूं कि इंडिया ने अभी फाइटर जेट्स के इंजन के लिए इंग्लैंड की एक कंपनी रोल्स रॉयस से भी कॉन्टैक्ट करा है कि वो उसे इंजन प्रोवाइड कराएगा अपने स्टेल्थ फाइटर जेट के लिए, एमका के लिए। सो इस केस में हो सकता है कि ब्रिटेन इंडिया पर दबाव बनाए कि वो अपने तेजस फाइटर जेट्स उसे सेल ना करे।
देखो, इसलिए मेरा मानना है कि इंडिया कुछ फाइटर जेट्स की डील के लिए इंग्लैंड से अपने रिलेशन ख़राब नहीं करने वाला है। और आप क्या सोचते हैं प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मेरे को बताना कि कौन सा फाइटर जेट्स Argentina के फेवर में जाने वाला है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।